जय गुरु जी। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी नया सत्संग वीडियो Guruji Maharaj चैनल पर अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत आ जाए और फिर आप जल्दी से चैनल पर आएँ और महाराज का दिव्य आशीर्वाद ले पाएँ, वो भी सत्संग सुनकर। जय गुरु जी। आज मैं आप सबके साथ जो सत्संग शेयर करूंगा वो हमें व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हुआ है। हमें बेहद ही अच्छा लग रहा है कि आप हमें अपनी मैजिकल जर्नी भेज रहे हैं। संगत जी, ऐसे ही अपने प्यारे प्यारे सत्संग हमारे साथ शेयर करते रहें, चाहे आप हमें व्हाट्सएप पर हिंदी में टाइप करके भेजें या फिर नोटबुक में लिखकर या फिर Audio Record करके। हमारी आपसे सिर्फ एक छोटी सी विनती है, जब भी आप अपना नया सत्संग रिकॉर्ड करें तो उसको एक शांत वातावरण में ही रिकॉर्ड करें। संगत जी, आज जो हम सत्संग सुनेंगे वो एक गुरु भक्त आंटी जी का है और आंटी जी अपनी पहचान गुप्त रखना चाहती है, जो हम समझ सकते हैं। चलिए आज का ये सत्संग हम आंटी जी के बोले हुए शब्दों में ही हम सब सुनते हैं। बहुत ही अद्भुत सत्संग शेयर करा है आंटी जी ने। आज आप इस सत्संग को ध्यान से और अंत तक सुने, जिससे महाराज का दिव्य आशीर्वाद आप सभी को मिल सके। आंटी जी ने जैसा सत्संग हमारे साथ शेयर करा है वैसे ही आप सबके साथ इस सत्संग के माध्यम से आज साझा करने जा रहे हैं। इसलिए आप सभी संगत सत्संग के अंत तक बने रहना और सत्संग को बहुत ध्यान से सुनना और सत्संग को बीच में ना छोड़ें, क्योंकि सत्संग सुनने वाले का भी कल्याण होता है और सत्संग करने वाले का भी। और हो सकता है जो आप आज सत्संग सुने उससे आपको भी अपने कई सवालों के जवाब मिल जाएं। चलिए सत्संग शुरू करते हैं। जय गुरु जी।
ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, जय संगत जी। मैं अपना शुक्राना सत्संग शेयर करने जा रही हूँ। मैं जो भी बोलूँगी बाबा मुझसे बुलवाएंगे। संगत जी, आ, बाबा मुझे कह रहे थे कि तेरे ऊपर कष्ट है, कोई विपदा है, दो तीन दिन भारी है संगत जी। तो मेरे साथ क्या होता है कि मेरे अंकल जी को भी रात को ड्रीम में ड्रीम आता है और उस ड्रीम में वो उन्हें कुछ एक्सीडेंट वगैरह दिखता है। हालांकि मेरे अंकल जी अभी कनेक्टेड नहीं है गुरु पास से, लेकिन आ, मुझे ऐसा लगता है कि गुरुपा ने उनका ड्रीम में ही कष्ट काट दिया। तो संगत जी, फिर गुरुपा ने मुझे एक्सीडेंट वगैरह के सत्संग भी सुनवाए और मेरे अंकल जी को जो सपना आया था वो भी एक्सीडेंट का आया था। तो संगत जी, फिर क्या होता है, मैं आ, पूजा वगैरह करती हूँ शाम की। उस दिन मॉर्निंग में मैं पूजा नहीं कर पाती, नहीं तो आ, मतलब पता नहीं क्यों इतना नेगेटिविटी थी या क्या था, मैं सोती रही और आ, पूजा नहीं कर पाई उस दिन। उसके बाद शाम को क्या होता है संगत जी, मैं बाहर गई थोड़ा, वो आ, उस मतलब अपने काम के लिए। तो संगत जी मैं आई और मैंने देखा कि मेरे टेबल पे जो है मक्खी जो है वो मरी हुई है। और मेरे घर में मैंने पहले भी अपने सत्संग में बताया है संगत जी कि गुरुपा मक्खी के रूप में मतलब एक शक्ति जो है वो मेरे घर में, मेरा क्या घर है, वो बाबा का ही घर है, वो हम तो रहते हैं बस बाबा के घर में। तो वो शक्ति उस मक्खी के रूप में होती है। और संगत जी आप मानेंगे नहीं, और वो टेबल पे मरी हुई थी और मैंने उन्हें फिर पौधे में डाला, मंत्र जाप किया। और मैं गुरुपा से भी यही अरदास करती हूँ कि बाबा, हालांकि अरदास वाला कहते हैं कि सत्संग में अरदास नहीं इन्वॉल्व करना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं उनकी आत्मा की शांति के लिए धन्यवाद करती हूँ पहली बात, और अरदास करती हूँ कि उनकी आत्मा को शांति देना बाबा, और अपनी अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे मालिक, अपना हाथ अपने बच्चों पर बनाए रखने के लिए, अपना हाथ आ, आ, हम पर बनाए रखने के लिए, हमारे अंग संग रहने के लिए, हमारे कष्ट काटने के लिए अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे बाबा। आपकी महिमा का मैं क्या वर्णन करूं संगत जी, क्या हो रहा है, क्या ज़िंदगी में आ, मतलब इतना ब्यूटीफुल है कि आ, कोई वर्ड्स नहीं होते एक्सप्लेन करने के लिए संगत जी। अब मेरे साथ क्या होता है कि आ, वो कहते हैं ना कि टेलीपैथी से मैसेज आता है और तब गुरुपा मैसेज देते हैं, पर संगत जी मेरे साथ क्या होता है ना, गुरुपा सब कुछ करा देते हैं, मुझे बाद में पता चलता है कि गुरुपा ने मेरे से ये करवा दिया और ये इसलिए करवा दिया। मतलब आप मानेंगे कि वो अगर कुछ मेरे लिए चीज़ खरीदनी होती है मेरे अंकल जी के थ्रू या किसी ना चीज़ के थ्रू वो चीज़ आ जाती है और मुझे बाद में पता चलता है कि वो गुरुपा ने इसलिए खरीदवाई है। संगत जी अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे बाबा मेरे मालिक। आप आ, मैं बहुत अलग फेज़ में थी, पर क्योंकि अब मेरे गुरुपा मेरे साथ हैं तो अब मैं इतनी ज़्यादा पॉजिटिव हूँ, इतनी ज़्यादा खुश हूँ और आ, मेरे बाबा को शुक्राना करती हूँ। बाबा अनंतम अनंतम शुक्राना, अपना हाथ अपने बच्चों पर बनाए रखने के लिए, सर्वदा भला करना सबको, आ, जो भी जिनको भी आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बाबा, आप उनको पहले अपनी उन पे कृपा बनाना, और जो वेट कर सकते हैं जैसे मैं हूँ, आप मुझे कह रहे हैं कि तू थोड़ा इंतज़ार कर, तो मैं आपकी इन लीलाओं में ही इतनी ज़्यादा खुश हूँ कि आ, मतलब मुझे ऐसे लगता है कि बाबा अब इससे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ आपसे, क्या मांगूँ, जब आपने अपना साथ, अपनी प्रेजेंस हमें दे दी तो आ, मतलब आपने हील कर दिया। एक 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 डेड बॉडी की तरह थी मेरी ये बॉडी, मैं ये आत्मा जिसमें कोई इच्छा नहीं थी, उस आत्मा को हील करके फिर से उसमें एक रे ऑफ होप आपने जो जगाई है ना संगत गुरुपा, मैं आपको मतलब I wish कि आप मेरे सामने होते और मैं आपको हग कर पाती। तो बस यही बोलूँगी कि अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे बाबा। मेरी ज़िंदगी में सब छिन गए थे और आपने आके हर एक पर्टिकुलर चीज़ की कमी पूरी कर दी, हर एक चीज़ की, मतलब पूरी नॉट इन टर्म्स ऑफ कि आ, कुछ मटेरियलिस्टिक चीज़ का वो नहीं बोलूँगी मैं, लेकिन एक सोल को हील करके एक आ, मतलब मेरे जो आ, कृपा करके जो रिश्ते थे, जो भी दूर किए आपने, जो भी चीज़ें, जो भी स्टेप आप मेरे लिए ले रहे हो, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे बाबा। अपना हाथ सदैव अपने बच्चे पर बनाए रखना। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, जय संगत जी। मुझसे कोई गलती हो जाए तो माफ़ कीजिएगा बाबा, माफ़ कीजिएगा संगत जी। शुक्राना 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 बाबा।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी, ये मेरा आज छठवां शुक्राना सत्संग है और गुरुपा ने मुझे सात दिन तक अमृत वेले में आ, सात दिन तक सत्संग अपना शेयर करने के लिए बोला था और सेवा एक दी थी जो मतलब मैंने सुना था। दो सत्संग मेरे पास आ रहा था ऐसे ऐसे, आंटी जी का सत्संग मैंने एक सुना था, दो सत्संग की उनको भी उन्होंने मतलब गुरुपा ने बताया था कि अमृत वेले में सात दिन सात सत्संग करने के लिए, शेयर करने के लिए सेवा दी थी उनको। तो जब मेरे पास आया तो इसका मतलब कि मुझे भी कहा जा रहा है, गुरुपा ने कहा है, तो मैं भी आज मेरा ये छठा है सत्संग। सो मेरा ये शुक्राना सत्संग है संगत जी की। सबसे पहले मैं गुरु पा का मंत्र जाप कर लेती हूँ, क्योंकि मैं नहीं कि भूल जाती हूँ मैं शुरुआत में। बहुत पावरफुल मंत्र जाप है गुरु पा का ये, बहुत शक्ति मिलती है, बहुत शांति मिलती है और बहुत बहुत पावरफुल मंत्र है ये। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी ये मेरा शुक्राना सत्संग जो है ऐसे तो बहुत सारे सत्संग होते रहते हैं डेली और इतने सत्संग करते हैं मतलब होते हैं ना कि मैं मतलब मुझे याद भी नहीं रहते, क्योंकि इतने मतलब इतना गुरु पा ने शुक्राना मतलब इतना मेहर किया हुआ है ना, मतलब तकलीफ तो लाइफ है, जब तक रहेगी तब तक संघर्ष, तकलीफें, परेशानियां चलती रहेगी और इंसान की लाइफ में होगी, हाँ वो है। लेकिन सत्संग ना छोटे छोटे हो चाहे बड़े बड़े, इतने सारे हो रहे हैं ना, मतलब गुरु पा के आने के बाद हमारी लाइफ में कि वो अब ये हो रहा है कि मतलब अब कौन सा याद भी नहीं रहता, क्योंकि इतना उपकार किया है गुरु पा ने, इतने इतने सारे मतलब ये किए हैं, मेहर किए हुए हैं हम पर। सो uh, सबसे बड़ा सत्संग अभी मेरे दिमाग में आया कि नहीं, मैं मैं कल कल ही रात को ही सोची हुई थी कि मैं ये वाला शुक्राना सत्संग अपना शेयर करूँगी। वो ये था कि आ, मेरे फादर मतलब मेरे घर में मेरे से तो किसी का बनता है नहीं, सबको मेरे अगेंस्ट कर दिए मेरी बहनों ने, मतलब मेरे भाई को, फिर मेरे जो बड़े वाले जिया जी हैं उनका तो मैंने पहले बहुत सत्संग अपना शेयर किया हुआ है अपनी लाइफ से रिलेटेड कि क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ और गुरुपा ने कब मेरा हाथ थामा। यही इसी साल मार्च में थर्टी फर्स्ट मार्च को, वैसे तो होली के दिन से ही समझो आप ट्वेंटी फाइव को होली था ना, तो उसी दिन मतलब आ, मेरा हाथ समझो कि उन्होंने मतलब मुझे उनका मैसेज मिलना स्टार्ट हो गया था। लेकिन एक होता है ना प्रॉपर विश्वास, वो मतलब मुझे भी कि हाँ भाई ये मेरे साथ मेडिकल कैसे हो रहा है ये सब चीज़, तो ये थर्टी फर्स्ट से और ज़्यादा होने लगा। तो समझो आप लगभग ट्वेंटी फाइव को ही उन्होंने मेरा मेरी बाह पकड़ ली थी और समझो कि दूसरा ज़िंदगी मुझे मिला, सामने में काला साया मुझे दो काल मुझे लेने आए और गुरु पा के सामने तो महाकाल है गुरु पा, तो उनके सामने काल कहाँ टिक पाता, उनको देख कर डर रहा था मैं सामने, मतलब उन्होंने उसके बाद मतलब वो जब मुझे दिखने लगे ना, मुझे ना डर लगने लगा था कि ये कौन है, क्योंकि मैं जानती नहीं थी। और मैंने उनका यूट्यूब पे खाली देखा था, तो फिर मैं देख रही थी, एक दो मतलब देखी थी। और उस समय मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब, बहुत ज़्यादा खून की उल्टियाँ, नाक से ब्लीडिंग, बहुत ज़्यादा। साइनस का तो इशू है, बट बट इतना ज़्यादा ब्लड साइनस में भी बहुत डॉक्टर्स ने मुझे बोला कि नहीं होता है इतना ज़्यादा ब्लड। बहुत लोगों ने माइग्रेन का प्रॉब्लम बताया, कुछ लोगों ने बोल रहा था मतलब बोला कि कैंसर है क्या, बहुत लोग मतलब बहुत तरह तरह की बात है कि ब्रेन ट्यूमर हो गया है, कोई कुछ बोल रहा है, कोई तो मतलब साइनस का भी बहुत ज़्यादा ज़्यादा बढ़ जाता है तो ऑपरेशन के लिए बोलते हैं, तो उसके लिए भी बोला बहुत सारे डॉक्टरों ने। हार गई थी हर जगह से। और सबसे बड़ी सबसे बड़ा मैं हारी क्योंकि मेरे घर वाले ही मेरे सपोर्टिव नहीं, सब मेरे घर वाले, मेरी बहन ही लगता है मेरी काल, मतलब सब लोग मेरे अगेंस्ट। मैं तो बहुत पहले ही मर जाती। कभी माता रानी ने पहले मुझे बचाया, माता रानी ने ही मुझे गुरुपा से मिलवाया, माता रानी ने ही गुरुपा को भेजा मेरे पास। मैं माता रानी नवरात्रा में करती हूँ। इस बार पर मैं सोच रही हूँ कि क्योंकि मेरा पता है पिछली बार ना मेरी इतनी तबीयत खराब हुई थी, सत्संग संगत जी की इतनी तबीयत खराब हो गई थी दुर्गा पूजा मेरी भी गलती थी और बहुत ज़्यादा तबीयत खराब, और उस तबीयत खराब में भी मेरे मेरा परिवार मतलब मेरी बहन सबसे खास तौर से, वो लोग और बदमाशियाँ कर रही थी और मुझे परेशान कर रही थी। इतना मेरा भयावह तबीयत खराब था ना कि मैं क्या बताऊँ। बहुत बोली नहीं कि बहुत बार ऐसा हुआ है कि मैं मरते मरते बची हूँ बहुत बार, और इस बार तो बढ़ ही गई और फिर गुरुपा ने जीवन दान दिया मुझे। यार मुझे मेरी तो जीने की इच्छा ऐसे भी खत्म हो चुकी थी, आज भी जी रही हूँ ना तो अब अब मेरी लाइफ में कुछ गुरुपा आए हैं ना तो मैं अकेलापन वो होता है वो फील नहीं करती। अब मुझे गुरुपा बोलते कि अपने लिए खुश रहा कर, सजना संवरना, लड़कियों को जैसे रहना चाहिए, बाल तक नहीं झाड़ती थी मैं। मतलब गुरुपा बहुत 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 मुझे मतलब समझाते, छोटा से छोटा चीज़ एक मतलब जितना मेरे पापा बीच में मेरी कदर मतलब वो चीज़ नहीं करते थे, फिक्र नहीं करते थे, जिस तरीके से वो करने लगे। हाँ, और कहीं पापा का बात छेड़ी तो मुझे ध्यान आया कि मैं जब भूल ही गई, मैं तो बहुत लंबा हो जाएगा मेरा सत्संग, क्योंकि मैंने बहुत पहले बहुत सारा सत्संग अपना शेयर किया हुआ है, सोनू अंकल के चैनल पे किया था, जो लाइफ से रिलेटेड कि क्या हुआ मेरी लाइफ में शुरुआत का सत्संग, और वो सब सत्संग शेयर करने बैठ जाऊंगी तो बहुत लंबी स्टोरी हो जाएगी मेरी लाइफ से जुड़ी हुई। सो अभी मैं उतना लंबा अपना ये नहीं करना चाहती सत्संग। सो अभी छोटा मैं शॉर्ट में मैं ये बोलूँगी कि जहाँ मेरे फादर मतलब 2008 में मेरी माँ ख़त्म हो गई और 2008 में ही मेरी सिस्टर, बड़ी वाली सिस्टर की शादी हुई थी। सो पहले से बड़ी मतलब पहले से मेरी सारी बहन लोगों का मेरे से बनता नहीं था, वो लोग बहुत ईर्ष्या जलन ये सब की भावना बहुत थी उन लोगों में मुझे लेकर बचपन से ही। क्योंकि एक होता है ना कि मैं हर चीज़ में आगे थी, सबसे ज़्यादा म्यूज़िक में मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट, बहुत ज़्यादा आगे, और माँ थी तो बहुत मुझे बढ़ावा देती थी कि हाँ करो करो, मेडल जीत के लाती थी तो मामा बहुत खुश होती थी। मुझे पढ़ाई लिखाई में ज़्यादा मन नहीं लगता था, जो है वो बता रही हूँ मैं, बहुत बहुत वीक थी पढ़ाई में, बहुत वीक। सबसे सब्जेक्ट मेरा मतलब इंग्लिश और मैथ्स बहुत जीरो ही समझो, एकदम मन ही नहीं लगता था। और भी सब्जेक्ट्स में मतलब मुझे पढ़ने में मन नहीं लगता था जितना म्यूज़िक में, ये सब में बहुत मन लगता था म्यूज़िक में। उसके बाद फिर थोड़ी सी और बड़ी हुई तो मतलब टेंथ में गई, टेंथ मैट्रिक में, तो उसके बाद मुझे खेल में इंटरेस्ट हो गया क्योंकि मेरी छोटी छोटी सिस्टर खेलती थी, तो मैं भी सोची कि मैं भी खेलूँगी। उसके बाद नेशनल्स वगैरह भी खेला मैंने, बैडमिंटन न्यू गेम था, एक साउथ इंडियन गेम था बॉल बैडमिंटन, वो नेशनल बहुत बार मैं खेल चुकी हूँ। बैडमिंटन भी खेला है मैंने स्टेट लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल खेला है। सो और फिर पेंटिंग, मेरा आर्ट एंड क्राफ्ट पेंटिंग, ये सब मैं आर्ट एंड क्राफ्ट में बहुत बनाती हूँ, मतलब अपने हैंड से कुछ भी बना देना है ऐसे ही। तो ये सब चीज़ जो था ना मेरा, और भी और भी मेरी बहनों में है, मतलब और जो बहन है मेरी, मेरी बहनों की संख्या मेरी ज़्यादा है, छः बहन है उन लोग, तो सब बहन में कुछ ना कुछ था मेरिट। तो होता है ना, अब एक इंसान में इतना भगवान ने मतलब मैं बहुत खुशकिस्मत अपने आप को मानती थी कि मुझे इतने सारे गुण भगवान ने दिए हैं, बट यहाँ पे हो गया क्या कि बहनों को ही मुझसे जलन की भावना, कंपटीशन की भावना हो गई थी बहुत पहले भी। और उसके बाद जब ये दामाद जी आए ना बड़े वाले, तो भाई देख लिए कि जब इसका बनता नहीं, इसका अलग नेचर है और इसके मतलब अगेंस्ट है सब, इसकी बहन सब, मतलब कुछ भी इसके साथ अगर कुछ गलत उल्टा सीधा भी करेंगे ना, छेड़खानी, मतलब अब छेड़खानी एक होता है जीजा साली का, लेकिन ज़्यादा जब हो जाए ना तो उसको छेड़खानी नहीं बोलते हैं, मतलब वो जी जीजा साली वाला छेड़खानी नहीं बोलते उसको, उसको मतलब कुछ गलत गलत ही उसको बोला जाएगा, वो क्राइम हो जाएगा। तो फिर वो उस टाइप से मुझे लगने लगा, तो मैंने उनको जब रिएक्ट किया तो उसके बाद वो बोलना शुरू कर दिए मुझे, समझ गए कि बोलेगी, तो मैं बोली कि मैं बोल दूंगी ऐसा ऐसा मत कीजिए, ये क्या कर रहे हैं गंदी हरकत तो तरीके से। तो बस जब बोली तो यहाँ जाओ बोल दो, तुम पर कौन पे भरोसा करेगा, मतलब इस इस तरह का कि तुम्हारी बहन तो तुमको खुद नहीं ये लगाती है, तुम्हारी कोई बहन सब, मतलब उस चीज़ का वो फायदा। तो वही चीज़ ना कल मैंने पापा को ये सारा चीज़ मतलब ऐसे भी मैं बताती थी, लेकिन उनको ना एक होता है ना कि अब बड़े वाले दामाद मेरा बड़ा भाई नहीं है, कोई छोटा भाई है, सबसे छोटा भाई है, तो अब उसकी भी हालत इधर मैं बता वही तो बोली कि इतनी हालत खराब उसकी, उसको पागल बना के रख दिया है लोग। मुझे भी पागल साबित करने का कोशिश किया था वो आदमी और ये सब मेरी बहन सब मिलकर मुझे बहुत बार मारने का कोशिश की, मतलब कि मारने का मतलब कि इतना परेशान, इतना डिप्रेस डिप्रेशन में डालना, मतलब कि तुम सुसाइड कर लो, सुसाइड कर लो, मतलब बहुत पहले कर चुकी होती सुसाइड में, इतनी तंग आ चुकी थी, इतना परेशान किया ये लोग मुझे, मेंटली डिस्टर्ब किया, पागल साबित करने का कोशिश किया, पागल बनाने का कोशिश किया, फिर भी मैं बचती गई हर बार।
रोती थी, बिलखती थी कि किसको बोलूं मम्मी के मरने के बाद, कोई सुनने वाला था नहीं। पापा को भी, पापा के नज़र में बेटा बन गया क्योंकि सब बहनों की शादी कराने लगा वो, पैसा खर्च, मतलब शादी क्या, पैसा खर्च करा कर रहा था, तो होता नहीं है एक एहसान तले दबाना पापा को, तो वो मजबूर हो गया। वो तो उनके नज़र में अच्छे बंदे थे, वो बेटा बन गया, तो भाई कहाँ से पापा ये करेंगे। तो पता नहीं अब पापा भी कल बोल रहे थे नहीं कहाँ हाथ छोड़ते थे, हाथ छोड़ते थे। कल पापा एक बैग इस तरीके से जो बोलने लगे तो मैं बोली आपके सामने भी तो छोड़ते ही थे, बेल्ट से हाथ बेल्ट से मारना, फिर चप्पल से मारना, ये सब तो होता था। तो पहले उतना मेरा वो नहीं था। एक होता है ना कि धीरे धीरे ना आदमी अब कि एक औरत होती है ना कि अगर उस पर अत्याचार लगातार हो ना तो वो औरत का जब सहन शक्ति खत्म हो जाता है ना तो फिर वो हाथ उठाने लगती है वो भी। अब भाई अपने बचाव के लिए तो हाथ उठाएगी ना, नहीं तो एक होता है ना कि क्राइम को सहना भी क्राइम है। तो मैं कब तक सहती, पहले मैं इसलिए सह रही थी चुपचाप, मतलब छोटे से, अब उस समय मेरा क्या एज ही था, तो सहती थी इसलिए कि क्योंकि मुझे लगता था, अभी लोग बोलता था, डराता था कि दामाद है घर के, क्या इज्जत मुंह लगाती हो, मतलब जब मैं जवाब दे देती थी ना तो उसके लिए लोग मुझे सुना देता था ये लोग, और वो वो पापा को पूरा सुनाते थे कि हाँ यही कीजिए आप, दामाद को ये सुनवाइए, गाली सुनवाइए अपनी बेटी से, ये करवाइए, पर मतलब पापा को पूरा दिस दैट. फिर दीदी को, बहन लोग, बहन को सुनाता था, सबको सुनाते थे घर में, तो जवाब देने पर सुनाते थे। फिर उसके बाद जब बोलते थे तो बहन लोग मुझ पर हावी होती थी, मारती थी, पिटती थी, या मुझे बोलना, गंदी गंदी बातें बोलना, वैसी हो वैसी हो। पापा को पूरा बोलती थी कि इसको मन बढ़ा कर रखे हैं, कपड़ा ऐसे, मतलब एक नहीं, अब आप भाई जैसा कपड़ा जैसा देश वैसा भी, मतलब जिस तरह का चलेगा मार्केट में मिलेगा वैसे ही ना कपड़ा पहनूंगी। ऐसे भी जलती थी मेरे से, ऐसे भी बोली नहीं कि आप तो मैं बाल तक नहीं झाड़ती हूँ उसके, मतलब बहुत बहुत गंदा, बहुत बहुत भी गंदा, वो सहा है मैंने बहुत। तो कल जब पापा को बोली ना कि नाटक दिखाया पापा के सामने देवता बन के कि मैं इसको, मतलब बीच में मेरी इतनी तबीयत खराब हो गई थी ना, तो वो नौटंकी बाप रे बाप ढोंगी आदमी मेरे सामने महान देवता बन गई कि हाँ चलो चलो तुमको दिखा देते हैं, तुम भी तो मेरी छोटी साली हो, तो चलो तुम्हारा तबीयत नहीं ठीक है, गुस्सा नहीं करते हैं। अब उसका मन था, मन में तो था शैतान हैवानियत भरा हुआ, और मेरी हालत इतनी वीक, इतनी वीक, इतनी वीक। अब सोचो आप कि जो, जो इंसान का लगातार ब्लड, खून का उल्टी हो और नाक से ब्लड आए, माइग्रेन का दिक्कत अलग हो, सर पटकती थी मैं, इतना सर फटता था। अब मुझे क्या पता था कि काला जादू ये सब ब्लैक मैजिक, मैं अब बिलीव करने लगी, पहले मैं नहीं करती थी। पहले मैं इतनी सीधी, मतलब मैं, मैं हर, हर किसी का अच्छा सोचना, हर किसी के लिए आगे बढ़ के करना, मैं किसी को दुखी नहीं देख पाती थी, ऐसी लड़की थी मैं। लेकिन धीरे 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 पता है, सिर्फ घर वालों ने नहीं, मैंने बाहर भी मैं बहुत धोखा, दोस्ती में धोखा, प्रोफेशनल लाइफ में धोखा, जहाँ जाती थी धोखा खाना शुरू।
तो मैं ना धीरे धीरे ये सब चीज़ से होते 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 ना मेरी एक होता नहीं, मैं बहुत ये हो गई ऊपर से, मतलब अब, अब मैं खुद भी फील करती हूँ मैं बहुत ऊपर से सख्त हो गई हूँ। मैं जो नहीं थी, वो जो मेरी पर्सनालिटी नहीं थी, मुझे गुरुपा बोलते भी है जो तू नहीं थी वो तुझे दुनिया वालों ने बना दिया है। ना सहेगा आदमी। जब कल पापा को बोलने लगे कि हाँ वो नाटक किए थे एक बार हॉस्पिटल में, हाँ कि चलो दिखा देते हैं, और उसके बाद वहाँ अपने फ्लैट पे ले जाके और मुंह दाब रहे थे और मुझे हाथ उठाया मेरे ऊपर, गलत करने का कोशिश किया। जब मैं जवाब देने लगी और मेरी उस मेरी हालत भी इतनी वीक थी, नाक से ब्लड, मुंह से ब्लड, और मुझे लगा कि ये आदमी अब सुधर गया है। और उसके बाद जब मैं जवाब देने लगी तो मारना पीटना शुरू कर दिया, बेल्ट से मारा, चप्पल से मारा। पापा बोलते हैं क्या कि चप्पल से आप बेल्ट से मारा। तो बोले कि क्यों आपको पता नहीं, आपके सामने नहीं मारता था वो, तो नहीं मेरे सामने पापा थोड़ा मतलब पता नहीं क्या है, क्योंकि भाई की भी लगातार इधर तबीयत, भाई भी मेरा दस दिन से तक इधर हॉस्पिटलाइज रहा है, उसको भी उसको पागल बना दिया। मुझे धमकी देता था खुलेआम कि कर देंगे ऐसे, क्या करोगी, क्या करेगा कोई मुझे, मेरा कोई नहीं कुछ बिगाड़ सकता है, बहुत गंदे तरीके से। और इसके बाद फिर पागल साबित कर देंगे तुमको, वकील है, एडवोकेट है, तुमको पागल साबित कर देंगे। आज मेरा भाई को उसने पागल बना दिया, बांध के लगता है कि, कि बैल को भी बांध के नहीं रखता होगा, उसको बांध के रखता है। मैं मैं कभी कभी देखती हूँ ना तो मैं हर्ट हो जाती हूँ, तो मैं बोलने पे मजबूर हो जाती हूँ, मेरा हो जाता है यहाँ पे झगड़ा, इसलिए मैं यहाँ नहीं रहना चाहती हूँ। मैं पापा को भी बोली कल कि मेरे ही चलते ना, मैं नहीं रहती थी यहाँ। ये तो एक साल से, मैं पिछले साल जून जुलाई में आई हूँ, जून या जुलाई, जून में आई हूँ यहाँ पे। मैं अब अलग रहती थी और वो उसमें भी इन लोग को चैन नहीं मिलता है। मैं ब्लॉक ब्लॉक लिस्ट में डाली हुई थी इन लोग का नंबर, मैं नहीं बात करना चाहती थी, मैं एकदम दूर की भाई, बहुत मैं फ्रस्ट्रेटेड और बहुत डिप्रेशन में गई चली गई थी। कैसे कैसे मैं अपने आप को बाहर निकाली थी। और उसमें भी इन लोग को चैन नहीं मिलता था। ये लोग ये सोचता था कि ये मरती क्यों नहीं है। जब मैं अलग रहती थी, कौन इसको सपोर्ट कर रहा है, अकेली लड़की है, कैसे रह रही है, कैसे अकेली मतलब अपना जिंदगी गुजारा कर रही है ये। अब उस चीज को जानने के चलते इन लोग से मैसेज करवाता था, इमोशनली ब्लैकमेल करवाता था कि हाँ आ जाओ यहाँ, तो पप्पा जी को देखना है, पप्पा जी का तबीयत नहीं ठीक रहता है, हम लोग तो रहते नहीं, हम लोग की तो तीन बहन की शादी हो गई, तो बोलती है कि हम लोग की तो शादी हो गई है, अब तुमको कोई परेशान नहीं करेगा, तुम लोग अपना, तुम अपना रहो, यहाँ कोई नहीं रहता है। और जब आ गई तो आप सांप लूट रहे हैं तुम लोग के कलेजे पे, फिर से वही सब ड्रामा। और अब बोलती है कि अपना व्यवस्था करो, अब चली जाओ। तो कल पापा को बहुत मतलब अंदर से, कभी पापा के सामने मैं कलपती नहीं हूँ ना भाई के सामने। पापा, भाई और पापा जानते हैं कि बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि स्ट्रांग मैं हो गई हूँ। पहले मैं ना, मैं जल्दी मतलब किसी के भी बातों में किसी का तकलीफ नहीं देख पाती थी, मतलब छलावा भी बहुत लोग करते हैं ना, ब्लैकमेलिंग इमोशनली, तो मैं उस चीज में फंस जाती थी।
लेकिन अब ना मैं बहुत ये हो गई हूँ, स्ट्रांग हो गई हूँ दुनिया देखते देखते, मतलब गुरुपा ने एक तरह से ना समझो आपकी मुझे बहुत स्ट्रांग बना दी है। इतना लोगों का चेहरा मैंने देखा है ना, दो तरफा चेहरा, लगता है कि मिनट नहीं लगता है नीयत बदलने में, पैसा देखकर लोगों का, बाप रे बाप। <laughs> प्यार में धोखा, दोस्ती में धोखा, हर सबसे बड़ा घर परिवार वालों से का धोखा। और पापा पर भी मुझे बिलीव नहीं होता था, क्योंकि पापा क्या करते थे ना, अब ये इंसान इतना देवता बन गया पापा की नजरों में, अब इतने साल भी हो गया ना शादी का, सोचो आप पंद्रह साल तो हो ही गया ना लगभग, दो हज़ार आठ की बात है शादी की, दीदी की बड़ी वाली की। तो अब देवता बन गया वो इंसान। अब पापा भी अब मजबूर हो चुके हैं, क्योंकि एहसान तले दब चुके हैं पापा, और कुछ बोल भी नहीं सकते हैं। अब चलता उनका है, पापा को तो चलता नहीं है, और ये बहन लोग का चलता है, तो जो बोलते हैं वही करते हैं पापा। अब पापा क्या करने लगे कि पापा को जब मैं कुछ कुछ अब मेरा तो कोई है नहीं सुनने वाला, तो मैं तो पापा को नहीं बोलूंगी, तो कुछ भी बोलती हूँ तो फिर पापा बोल देते हैं उन लोग को, जबकि मना कर देती हूँ उन लोग को मत बोलिएगा। उन लोग क्या करती है, मीठा मीठा बोली बोलकर पापा से सब बात ले लेती है। इसलिए मैं पापा से भी दूरी, मतलब पापा को हर बात नहीं शेयर करती थी, होता नहीं है, क्योंकि मैं सब मैं जानती थी कि ये बोल देंगे। तो कल क्या हुआ ना कि कल जब मैंने पापा को बोलना शुरू किया उन कि ऐसे ऐसे तकलीफ मतलब हुआ है, ऐसे मारा पीटा, तो डॉक्टर पूछा कि तुमको चोट भी लगा है सर में, ऐसे कैसे, मतलब एक बैग ये सर दर्द वाला बचपन से नहीं है तो, या घर में भी किसी को नहीं था, तो ऐसे कैसे हो गया मतलब। तो मैं बोली पापा को, तो अगर वहीं पर बोल देती कि दो दिन पहले ही तो हाथ उठाया मेरे ऊपर, बेल्ट से मारा, आँख के वो तो आँख बच गया बेल्ट का, वो कोना से कॉर्नर से, रॉड का जो होता है ना लोहा का, बहुत बार ऐसे हुआ है। तो पापा कलप गए कि अब देखो, अब सबसे बड़ी बात संगत जी कि एक होता है ना, उनका एज हो गया है, अब वो सोचते हैं कि मेरा पूरा परिवार मिल के रहे। अब मैं पापा को कल समझाने लगी कि आप जो चाह रहे हैं वो अभी इतनी जल्दी अब तो होगा भी नहीं, और इतनी जल्दी कैसे हो जाएगा, आप पॉसिबल ही नहीं है। पंद्रह साल बहुत मायने रखता है, बहुत टाइम हो गया पीरियड, और उस उतने साल में आप चाहते हो कि अब मैं और वो सबका मेल हो जाए, ये हो जाए, वो हो जाए, वो होगा, वो नहीं हो सकता है। आप इस चीज के चलते वो चाहते हैं, अब बुढ़ापा एक होता है ना, उनको डर लगता है कि हम चले जाएंगे तो ये लोग मिल के रहे, होता है बहुत, मतलब मैं वो अब इस चीज को समझने लगी हूँ। मुझे भी बहुत गुस्सा पापा पर भी आता था, मैं बहुत बहुत भला बुरा पापा को सुना, मैं मानती हूँ उस गलती को, मुझे जिस तरीके से नहीं बोलना चाहिए एक फादर को, एक बाप को, मैंने वैसे बोला है उनको। क्यों? क्योंकि वो उन उन लोगों का साइड लेना शुरू कर देते थे, और मुझे इसी बात पर और गुस्सा आता था कि आप गलत का साथ दे रहे हैं, आप जान रहे हैं कि वो ऐसे की है, फिर भी आप इस तरीके से कर रहे हो, आप जानते हो कि वो भेदभाव करती है मेरे साथ, आप जानते हो कि हीन भावना करती है, से देखती है मुझे घृणा की दृष्टि से, घिन मतलब बहुत ज़्यादा गैर की तरह व्यवहार करती है, जिस जितना मतलब एक नौकर के साथ साथ भी व्यवहार नहीं करता होगा ना आजकल, बहुत मतलब होता है नहीं उस तरह का आदमी सब करता है भेदभाव, उन, उन उस, उससे भी बदतर, भिखारी से भी बदतर मेरे साथ व्यवहार करती है ये लोग। मतलब क्या बोलूँ मैं, बहुत गंदा घटिया व्यवहार करती है। मतलब नौकर चाकर का भी इज्जत इन लोग करती है, मेरे साथ इतना भद्दा व्यवहार करती है। क्यों भाई, तो क्यों मतलब उनके साथ मैं क्यों ऐसे कि वो गलत कर रहा था तो करने देती, तुम गलत हो, मुझे ही उल्टा गलत साबित करने लगा वो आदमी, तुम गलत हो। पापा को बोलने लगा मन बढ़ा के रखे हुए हैं आप, छूट दिए हुए हैं। आज तो वही होता है ना, मतलब कि देखो लड़की के साथ गलत होता है ना, आज कलकत्ता वाला ही बहुत लोग बोल देते हैं ठीक है दृष्टि, मैं भी ये चीज चीज को मानती हूँ कि हाँ गलत चीजों पर रोक होना चाहिए, अपने संस्कार अपनी संस्कृति को नहीं भूलना चाहिए लड़कियों को भी। लेकिन सबसे बड़ा ना कि सेंसर बोर्ड जो पास कर दे रहा है मूवीज वगैरह, मैंने पहले वाला भी सत्संग में बोला है, वो चीज पर उस पर भी रोक बैन होना चाहिए, पॉर्न मूवी वगैरह पे भी बैन होना चाहिए, बच्चों पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है। खुलेआम जो मूवीज दे रहा है उसमें खुलेआम सीन दे रहा है, वेब सीरीज बन रहा है इतना गंदा गंदा खुलेआम दिखा रहा है वेब सीरीज, वर्ड वगैरह सीन वगैरह नॉर्मल हो गया आजकल। जो देखेगा आदमी वो तो करेगा ही ना, फ्रस्ट्रेशन तो निकालेगा ही ना लोग। खैर जो भी है, पहले मैं वो सब बोल चुकी हूँ, लेकिन बात ये होता है ना कि नॉर्मल अब जीन्स भी पहनती है लड़कियां तो अब उस पर भी मतलब अब क्या बोलूँ मैं, ये नहीं बोलती हूँ कि हर तरह का वेस्टर्न पहनो, मैं तो मैं पहले भी बोली हूँ, लेकिन एक तहजीब होना चाहिए जिससे आपका अंग नहीं दिखे, खराब नहीं लगे, भद्दा नहीं लगे। तो वही मेरा शुक्राना सत्संग ये है कि मेरे फादर कल मुझे मुझे ऐसा फील हुआ ना, फिर वहाँ गए पता नहीं वो फिर से कुछ पता नहीं, मुझे अब पता है अब क्या फील होने लगा है, क्योंकि वो जब जब जाते हैं वहाँ फ्लैट पे ही है, क्योंकि वो भाई को यहाँ मेरे से बात तक करने नहीं देती है, मेरे भाई को भी अलग कर दिया ये लोग मेरे से। बेचारा आता है मेरे से मिलने के लिए यहाँ पे, तो पापा वाले फ्लैट पे, सो फोन पर फोन करना स्टार्ट कर देती है, कहाँ हो कहाँ हो, बस बांध के रखी हुई है। तो पापा को मैंने बोला कि आप वहीं कुछ दिन के लिए चले जाइए, क्योंकि भाई की मेरी हालत बहुत ख़राब, बहुत सीरियस हो गई थी इधर भी हालत। मैं बोली आप कुछ दिन के लिए वहीं रहिए उसके साथ, क्योंकि अकेले वो भी सोचिए लड़का जात है, युवा लड़का है, कुछ कर ले। क्योंकि बीच में भी एक बार मुझे बोला था कि ऐसे ऐसे चले गए थे ट्रेन से कटने के लिए, बोली कुछ कर लेगा तो क्या कर लिए, कितना बांध के रखिएगा आप, जिस तरह का हालत डिप्रेशन का दवा चल रहा है उसका लगातार।
बोली कि मुझे अगर पागल मतलब पागल बोलता है या मुझे मेरे साथ जैसा भी व्यवहार करता है या कुछ भी है अपना, रहने दीजिए ना, बोल दीजिए हाँ वो पागले है, ये है वो है, आप कम से कम बेटा का लाइफ बना दीजिए, मेरा छोड़िए, मेरा जो होना होगा होगा, मैं मैं बहुत स्ट्रांग हूँ, मेरा मतलब मैं कर लूँगी अपना हैंडल। आप बस इतना बोलूँगी कि आप अपना बेटा का लाइफ बना लीजिए, क्योंकि मम्मी के जाने के बाद मेरी लाइफ तो बदतर हो गई, मैंने अपना देखा है, तो बेटा को कम से कम उन लोगों का कुत्ता बन, बनाइए, बना कर जाइए, क्योंकि वो अंदर अंदर घुट रहा है, वो मैं समझ रही हूँ, क्योंकि मैंने मैं उस तकलीफ से गुजरी हुई हूँ। बस यही है एक चीज़ की का अंदर इन लोगों ने मुझे पागल बनाने का तो बहुत कोशिश किया, बट यही है कि भगवान ने मेरा माइंड उस तरह का नहीं किया था। वो बेचारा का मम्मी के मरने के बाद सदमा तो लगा ही हुआ था, और उसके बाद ना मम्मी के रहते हुए भी उसको दो बार अटैक आया था, मतलब उस तरह का एक बैक बहुत तबीयत सीरियस हो गया था दो बार, फिर भी वो उस तरह का एबनॉर्मल वाला उसका नहीं था सिचुएशन। घर में लड़ाई झगड़ा का माहौल हर समय, दिमाग पे असर पड़ते गया उसके बहुत चीज़ों का, एक आँख की रोशनी चली गई उसकी, माइंड पर असर पड़ते गया। इतना तेज था बचपन में पढ़ाई लिखाई में, बाद में धीरे धीरे पढ़ाई में वीक होने लगा उसका शरीर पर, जब हेल्थ पे असर बीमारी के असर, बीमारी के कारण पड़ा तो असर भी पड़ता है ना। बस मैं गुरु पास यही अब अब कभी कल भी बहुत रो रही थी कि गुरु पास मैं नहीं चाहती कि मेरे चलते, ठीक है जो भी है, भाई का हालत मैं नहीं अब देख पा रही, क्योंकि एक बाहर में ना वही एक था जो मुझे समझता था, मैं अपना बात भी उसको बोलती थी, वो जानता है मेरी तकलीफ को। उन लोगों से बात, उससे बात तक नहीं करने देती मुझे, अपना भाई से बात तक नहीं करने देती। तो पापा को बोली तो पापा बहुत क्लब के अंदर से मुझे कल लगा ना कि होता है ना पंद्रह साल से, चाह रही थी कि पापा के सीने से लग के फिर मेरे बाप को भी फिर से अलग कर दिया, अकेला करके रख दिया था। इतने साल से मैं अनाथ की तरह जिंदगी भी जी रही थी, यहाँ पे भी रेंट पे भी रूम एक ली हुई हूँ ना, वहाँ से चोरी नहीं हूँ, सामान भाई है मेरा रखा हुआ, मैं लॉक की हुई हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि यहाँ से मुझे कभी भी जाना हो सकता है पापा के यहाँ से। वहाँ पे भी मैं झूठ बोली, झूठ मूठ का कहानी बनाई कि वो पूछा भी उन लोगों ने, रेंट दे रहा था जो ऐसे नहीं देता एक लड़की को रेंट पे रूम। जब आपका घर है या फ्लैट है अपना आपका, तो फिर आप रूम क्यों ले रही है? मैं कहा बात बना दी कि नहीं भैया है, जबकि मेरा बड़ा भाई तो है नहीं। मैं बोली कि नहीं भैया भाभी है तो थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होता है उन लोगों के कारण, उनकी अपनी फैमिली है, पापा समस्तीपुर चले जाते हैं गाँव पे, क्या करूँ।
कल मुझे बहुत रोना भी आ रहा था, पता है। पापा बोलते हैं कि तुम बेटी नहीं हो, बीच में इतना नहीं, उनका कान इतना ही लोग भर भर के भर भर के मेरे मतलब अगेंस्ट कर दी पापा को भी। कल बोलते तुम बेटी नहीं हो, तुम यहाँ नहीं रहोगे क्या, हम चलाते हैं यहाँ। बोलते नहीं, हर बात तो आती सुनाती है कि हम चलाते हैं, हम लोग का है ये है वो है, आपका चलता कहाँ है। मेरे चलते क्यों, आप भी बोलते ही है कभी कभी कि हाँ वहाँ जाते हैं तो वहाँ सुनाती और सुनाती भी है, मजबूर है वो। मैं बोली उनको जब कि चली जाओगी अब काहे मेरे चलते टेंशन ले रहे हैं, क्यों टेंशन ले रहे हैं, अब आप उसको उस पर ध्यान दीजिए, उसका कम से कम लाइफ बना दीजिए, क्योंकि उसका ऐसा सब बीमारी देख रही हूँ ना, जो मम्मी को था प्रॉब्लम उस तरह का बोल रहा था कल, मेरा दिमाग खराब हो गया कि नहीं नहीं भाई मेरे चलते इन लोगों को क्यों तकलीफ हो। अगर परिवार में एक कोई कष्ट काटे, कष्ट झेले और सब सुखी रहे, वो तो ज्यादा अच्छा है। कैसे लूंगी अब अब मुझे लेकिन डर नहीं है, मेरे गुरु पाया ना, अब मुझे डर नहीं है, मुझे सहने की शक्ति गुरु पा दे रहा है, मुझे संभाल लेंगे। ऐसे में जीने की मुझे कोई इच्छा नहीं है, बस अब गुरु पा मेरे साथ है हमेशा, तो चल रही हूँ। शुक्राना गुरु पा। कल मेरे पापा को मेरी चिंता हुई, मेरी फिक्र हुई इतने साल में, नहीं तो भी गाली देने लगे थे, मुझे दुत्कारने लगे तुम लोग की बात भी आके। शुक्राना गुरु पा। पर मैं, मुझे बहुत शर्मिंदगी भी हो रही थी कि मैंने उनको बहुत बुरा बोला, बुरा, बहुत बुरा भला बोला है, मुझे मेरा कर्म खराब हुआ है, मैं माफ नहीं कर पाऊंगी अपने आप को कभी नहीं। I am sorry. मेरे भाई को ठीक कर दो गुरु पा, नॉर्मल लाइफ दे दो उसको, उसको नॉर्मल कर दो, उसको स्वस्थ कर दो। मेरे पापा का शुगर बोल रहे थे बहुत बढ़ गया है, उनको भी स्वस्थ कर दो। मेरा बंदोबस्त कहीं करा दो गुरु पा, एक रूम है वहां पे भी रहने में दिक्कत होता है। लड़की जा तू चाहती हूँ कि जल्दी से बुढ़ापा आ जाए मेरा, तो कम से कम लोगों जो लोग हैं वहां रहते हैं उनका बुरा नजर तो नहीं पड़ेगा ना मेरे ऊपर उसके बाद। नहीं तो मौत आ जाए ये सोचती हूँ, किसी पे बोझ नहीं बनना चाहती मैं, बस। किसी पे बोझ नहीं बनूंगी।
जब आप लेने आओ ना गुरु पा मुझे बहुत प्यार से ले जाना मुझे। पहले तो आपको पकड़ कर बहुत रोऊँगी, कैसे फिर इस दुनिया में दोबारा वापस मत भेजना, मुझे नहीं आना है। लोगों से डर लगने लगा है। अब मुझे धरती पे नहीं आना वापस। बस एक आखिरी इच्छा है, मैं सुहागन जाना चाहती हूँ अपनी माँ की तरह। जो लड़का से प्यार करती हूँ, धोखा भी खाई हूँ पहले, लेकिन अब जो लड़का आप देखे हो ना, आप मैं जानती हूँ, आप ही मिलाए हो उसके साथ पूरे, पूरे अच्छे से समाज के सामने। ऐसे तो मेरी माँ बना है वो, माँ के चरणों के से का सिंदूर लगाकर डालकर मेरी माँ में, पर मैं चाहती हूँ अब इसके लिए तरीके से आपका भी आशीर्वाद मिले, बड़े मंदिर आओ और ये जिंदगी जियो, क्योंकि प्यार की बहुत कमी हुई है जिंदगी में। अपना इतना बड़ा परिवार होते हुए बहुत अकेला फील की हूँ, प्यार के लिए बहुत तरसी हूँ। मैं भी चाहती हूँ मेरा परिवार हो, वो सुख मिले मुझे, पति का बहुत प्यार मिले। और इसके बाद उसकी बाहों में दम तोड़ दो और सुहागन की तरह थोड़ा श्रृंगार करके यहाँ से, इस धरती पर से, इस शरीर से मुझे मुक्ति मिल जाए। और उसके बाद आप प्यार से मुझे ले चलो यहाँ से, फिर दोबारा नहीं आने देना मुझे। अब मैं नहीं आऊंगी, हाथ जोड़ती हूँ आपसे, फिर दोबारा नहीं भेजना। बहुत थक गई हूँ अब, सोते सोते अब नहीं होता बर्दाश्त गुरु अब नहीं होता बर्दाश्त। शुक्राना आपका जो आप मेरी लाइफ में आए। बहुत परीक्षा ले लिया, अब आप मत लेना, अब मत लेना गुरु माफ कर दो, अब, अब मत लेना परीक्षा, बस।
या तो अंतिम इच्छा पूरी कर दो, नहीं तो अभी मौत दे दो मुझे। यही जीना चाहती हूँ और ना ही किसी पे बोझ बनना चाहती हूँ। मुझे खुद इतनी इतने इंडिपेंडेंट बना दो, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़े मुझे। पति के आगे भी नहीं, उसके ऊपर भी बोझ नहीं बनना चाहती। I love you so much, Guru Papa. भले मेरा परिवार मुझे घृणा की दृष्टि से देखे, भले मेरी बहन लोग मुझसे ईर्ष्या करे, ये कितना व्यवहार करे, पर मैं आज अपने आप को बहुत खुश नसीब समझती हूँ। ये मेरे में कुछ ना कुछ तो बात होगी ना, जो मेरे गुरु पा स्वयं भी महाकाल मेरा हाथ में। मैं अब मुझे किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे दुनिया वालों से कोई फर्क नहीं पड़ता, जो समझना है समझे। जब मेरे भगवान ने मेरा हाथ थामा है तो मैं जरूर बहुत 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 खुश नसीब हूँ। मुझे तो गर्व होने लगा है अपने आप पर अब। हाँ, अहंकार ना हो। I am sorry, मेरा सत्संग बहुत लंबा हो गया, इमोशनल हो गई थोड़ी सी, पहले की बात याद नहीं करना चाहती। Thank you so much गुरुपा। पापा को भी एहसास कराने के लिए, पर अब नहीं चाहती उनको तकलीफ हो मेरी वजह से। और शुक्राना आपका, मैं तो कुछ नहीं हूँ शुक्राना करने, क्या मैं शुक्राना आपका करूँ फिर? किसी जन्म में आपका शुक्राना वो वो बुरा नहीं हो सकता, गिनती ही नहीं है। Thank you so much, thank you Guru, मेरे सर पे अपना प्यार भरा हाथ रखने के लिए शुक्राना। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय।
जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी, मेरा ये सत्संग जरूर आप शेयर कीजिएगा और कल मेरा लास्ट सत्संग होगा सातवां अमृत वेला वाला जो मुझे सेवा दिया था गुरु माँ ने उसका। फिर तो मैं डेली करूंगी, डेली नहीं लेकिन हाँ करूंगी। Thank you so much गुरुपा and thank you so much. शुक्राना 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 आपका गुरुपा और सारी संगत जी को भी शुक्राना मेरा सत्संग सुनने के लिए, और जो अंकल जी मेरा सत्संग शेयर कर रहे हैं उनको भी बहुत सारा शुक्राना और उनको भी बहुत सारा अपना प्यार आशीर्वाद दीजिएगा गुरुपा, उन पे भी अपनी मेहर बनाइएगा गुरुपा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।
संगत जी, अगर आपको आज का सत्संग अच्छा लगा हो तो आप इस सत्संग को और संगत के साथ ज़रूर साझा करें, जिससे वो भी महाराज का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त कर सके। जय गुरु जी।